Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के बारे में। इसका मतलब होता है इन्फेक्शन से लड़ने वाली जरूरी दवाओं का बेअसर हो जाना। डब्ल्यूएचओ के अनुसार एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस यानी दवाओं के बेअसर होने की वजह से हर साल दुनिया में 10 लाख से ज्यादा लोग मारे जा रहे हैं। दक्षिण एशियाई देशों में 4 लाख लोगों की मौत ऐसे खतरनाक इन्फेक्शन से हो रही है जिन पर कोई भी दवा असर नहीं कर रही है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के आकलन के अनुसार जिस स्तर पर आज समस्या नजर आ रही है, अगर ये हल नहीं की जा सकी तो 2050 तक दुनिया में 1 करोड़ लोग इस वजह से मारे जाएंगे क्योंकि उन पर दवाएं असर नहीं कर रही हैं। एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस इंसान की जान पर बने 10 सबसे बड़े खतरों में शामिल है। वर्ल्ड बैंक की ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार एंटीबायोटिक दवाओं के बेअसर होने की वजह से अगले 25 सालों में ग्लोबल एक्सपोर्ट में 3.8% की कमी आ सकती है। हर साल पैदा होने वाला लाइव स्टॉक जैसे कि मीट और डेयरी प्रोडक्ट्स सालाना 7.5 की दर से कम हो सकते हैं और स्वास्थ्य पर आने वाले खर्च में 1 ट्रिलियन डॉलर की बढ़त हो जाएगी। अब हम बात करेंगे कि क्यों बेअसर हो रही हैं ये दवाइयां। तो सर्जरी के दौरान होने वाले इन्फेक्शंस, कैंसर के इलाज के दौरान चल रही कीमोथेरेपी से होने वाले इन्फेक्शन को रोकने के लिए एंटीबायोटिक दवाओं की एक तय डोज दी जाती है, लेकिन लंबे समय तक बार-बार इन दवाओं को इस्तेमाल करते रहने से इन दवाओं का असर कम हो जाता है। एम्स के अनुसार 70% मरीजों की जान को इस समय खतरा भी है। एम्स के नए एनालिसिस के अनुसार देश भर के आईसीयू में भर्ती गंभीर इन्फेक्शन के शिकार कई मरीजों पर कोई भी एंटीबायोटिक दवा काम नहीं कर रही है। ऐसे मरीजों के बेमौत मारे जाने का खतरा है। एंटीबायोटिक दवाओं के बेअसर होते चले जाने का हाल ये हो गया है कि सबसे लेटेस्ट दवा जिसे विश्व स्वास्थ्य संगठन ने रिजर्व कैटेगरी में रखा है, वो भी अब कई बार काम नहीं कर रही। रिजर्व कैटेगरी की दवा का मतलब होता है कि इसे चुनिंदा मौकों पर ही इस्तेमाल किया जाए, लेकिन देखा गया है कि सबसे असरदार एंटीबायोटिक भी केवल 20% मामलों में ही कारगर पाई जा रही है, यानी बाकी बचे 60 से 80% मरीज खतरे में हैं और उनकी जान जा सकती है। इसकी वजह धड़ल्ले से मरीजों और डॉक्टरों का मनमर्जी से एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करना है। भारत की सबसे बड़ी मेडिकल रिसर्च संस्थान आईसीएमआर ने पिछले वर्ष जनवरी से लेकर दिसंबर तक देश के 21 अस्पतालों से डाटा इकट्ठा किया। इन अस्पतालों में आईसीयू में भर्ती मरीजों के 1 लाख सैंपल्स इकट्ठा किए गए। इस जांच में सत्रह तरह के इन्फेक्शन वाले बैक्टीरिया मिले हैं। इन सभी में दो बैक्टीरिया ई कोलाई बैक्टीरिया और क्लेबसेला निमोनिया के बैक्टीरिया सबसे ज्यादा जिद्दी हो चुके हैं। इन बैक्टीरिया के शिकार मरीजों पर कोई भी एंटीबायोटिक दवा काम नहीं कर रही है। 2017 में ई कोलाई बैक्टीरिया के शिकार 10 में से 8 मरीजों पर दवाओं ने काम किया था, लेकिन 2022 में 10 में से केवल 6 मरीजों पर दवाओं ने काम किया। 2017 में क्लेबसेला निमोनिया इन्फेक्शन के शिकार 10 में से 6 मरीजों पर दवाओं ने काम किया, लेकिन 2022 में 10 में से केवल 4 मरीजों पर दवाएं काम कर रही थी। इन्फेक्शन मरीजों के ब्लड तक पहुंचकर उन्हें बीमार से और बीमार कर रहा है। एंटीबायोटिक दवाओं के काम ना करने की समस्या केवल अस्पतालों में भर्ती गंभीर मरीजों तक सीमित नहीं है। पेट खराब होने के मामले में ली जाने वाली कॉमन एंटीबायोटिक दवाएं भी मरीजों पर बेअसर साबित हो रही हैं। अब हम बात करेंगे कि अस्पतालों में जानलेवा इन्फेक्शन का खतरा ज्यादा क्यों होता है। अस्पतालों में आईसीयू में मरीजों को लगाए जाने वाले कैथेटर, कैन्युला और दूसरे डिवाइसेस में कई बैक्टीरिया और जीवाणु पनपते रहते हैं। ये इन्फेक्शन पहले से बीमार और कमजोर इम्यूनिटी वाले मरीजों को और बीमार करने लगते हैं। लंबे समय तक आईसीयू में भर्ती मरीजों को ऐसे इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है। अब ये इन्फेक्शन खून में पहुंच रहे हैं। खून में पहुंचने का मतलब है कि पूरे शरीर में सेप्सिस होने का खतरा। इस कंडीशन के गंभीर होने पर धीरे-धीरे मरीज के अंग काम करना बंद करने लगते हैं, जिसे मल्टी ऑर्गन फेलियर कहा जाता है। अगर बात करें कि दवाओं का रेजिस्टेंस क्या होता है, तो दवाओं विशेषकर एंटीबायोटिक, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का मतलब ये होता है कि जिन बैक्टीरिया, कवक जैसे रोगाणुओं को मारने के लिए उन्हें डिजाइन किया गया है, वह रोगाणु उसी दवा के साथ अभ्यस्त हो जाए। ऐसा होने पर अगर आपको कोई संक्रमण होता है, इसके लिए एंटीबायोटिक दवाएं दी जाती हैं, तो उससे रोगाणु मरते नहीं हैं बल्कि और बढ़ते रहते हैं। प्रतिरोधी संक्रमण का इलाज मुश्किल और कभी-कभी असंभव हो सकता है। एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस की समस्या का समाधान कैसे हो सकता है? तो अस्पतालों और डॉक्टरों के लिए आईसीएमआर की गाइडलाइन है कि किन मामलों में एंटीबायोटिक दवाएं इस्तेमाल की जाएं और किन मामलों में नहीं, लेकिन इनका पालन नहीं किया जाता। पोल्ट्री, बकरे, गाय भैंस से मिलने वाले मीट, दूध और अंडों के जरिए एंटीबायोटिक अनजाने में लोगों को मिल जाते हैं। अस्पताल और इंडस्ट्री के वेस्ट के जरिए ग्राउंड वाटर में एंटीबायोटिक घुलने की पुष्टि भी कई रिसर्च में हो चुकी है। खुद मरीजों के केमिस्ट से सीधे एंटीबायोटिक दवाएं लेकर खा लेने और आधा कोर्स करके उसे छोड़ देने की वजह से भी ये दवाएं बेअसर हो रही हैं।
अस्पतालों में इन्फेक्शन वाले बैक्टीरिया, जिसे सुपर बग्स का नाम दिया गया है, उन पर लगाम लगाने के लिए इन्फेक्शन कंट्रोल पर भी काम किया जा रहा है। हालांकि पूरे देश के छोटे बड़े अस्पतालों में उस नेटवर्क को तैयार होने और पूरी तरह से काम करने में कई साल लग सकते हैं। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.